अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rutba Khan kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Agaro imperial electric pressure cooker और आज मैं आपको बताऊंगी कि इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर क्या होता है और इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसको यूज़ कर कर आप ढेरों वैरायटीज़ ऑफ मेन्यू बना सकते हैं। अगर आप ऑफिस गोइंग हैं तो आप इसमें खाना बना सकते हैं और अपना टाइम भी बचा सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो let's get started now.
तो ये है हमारा Agaro imperial electric pressure cooker. बहुत ही स्मार्टली इसको डिज़ाइन किया गया है और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है और ये कॉम्पैक्ट साइज़ का है। अगर आपकी छोटी फैमिली है तो आप इसको बाय कर सकते हैं। और एट प्रीसेट मेन्यू के साथ दिया गया है जिसमें आप बना सकते हैं long grain, short grain rice, brown rice, porridge, quick cook कर सकते हैं, स्लो कुक कर सकते हैं, स्टीम कुक कर सकते हैं और केक बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए जब हम ये आगे का बटन प्रेस करेंगे तो ये ओपन हो जाता है। और यहाँ पर आपको देखिए मिल जाता है ये स्टीम कुक करने के लिए एक बोल। ये देखिए ये बास्केट मिल जाती है स्टीम कुक करने के लिए जिसमें आप मोमोज स्टीम कर सकते हैं, वेजिटेबल स्टीम कर सकते हैं। और ये मिल जाता है आपको एक मेजरिंग कप। और यहाँ पर हमें एक मैनुअल बुक मिल जाती है जिसमें से देखकर आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो छोटी फैमिली के लिए अगर आप चार लोग की फैमिली है तो आप इसको बाय कर सकते हैं और इजीली इसमें कुक कर सकते हैं। और एक मिल जाता है आपको वारंटी कार्ड, दो स्पैचुले मिल जाते हैं, ये कुकिंग के लिए नहीं है, सर्विंग के लिए है। तो आप एक सूप में यूज़ कर सकते हैं और एक राइस बनाने में, राइस को सर्व करने में यूज़ कर सकते हैं। और ये मिल जाती है हमें एक बायर। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये मिल जाता है हमें स्टीम रिलीज बॉल। एक तरह की ये सीटी है जैसे कि नॉर्मल प्रेशर कुकर में होती है। इसको आप रिमूव कर सकते हैं और क्लीन कर सकते हैं। क्लीन करने के बाद इसको फिर से इंसर्ट कर सकते हैं इस तरह से। और यहाँ पर देखिए आपको मिल जाता है ये इसके ऊपर जो प्लेट है देखिए इसको हम रिमूव कर सकते हैं। जब हम कुकिंग करते हैं ना तो थोड़ा सा मेसी हो जाता है, गंदा हो जाता है, तो इसको हम इजीली क्लीन कर सकते हैं। स्टेनलेस स्टील की ये प्लेट है और फिर क्लीन करने के बाद फिर से आप इसको इंसर्ट कर दें कर दें इस तरह से। ये देखिए बहुत ही ईजीली हो जाएगा। और यहाँ पर हमें मिल जाता है सेरेमिक कोटेड एक बोल जिसमें आपको कप्स और लीटर के हिसाब से मार्किंग मिल जाती है। और यहाँ पर जो अंदर वाला पोर्शन है उसको आप ड्राई रखिएगा, क्लीन रखिएगा, उसमें कुकिंग नहीं करनी है हमें। और जब आप इस तरह से इसको लगाएंगे तब इस बोल में हमें कुकिंग करनी है। इजीली ये देखिए बंद हो जाता है इस तरह से। और यहाँ पर आपको मिल जाता है कंडेंस कप। ये देखिए ये भाप से जो भी पानी बनेगा उसको रिमूव कर सकते हैं इस तरह से। देखिए जब इस तरह से आप रिमूव कर कर क्लीन कर कर फिर से इसको लगा दीजिए। तो देखिए हमने यहाँ पर जो साइड में स्लॉट मिल जाएगा जिसमें आप ये अपना जो स्पैचुला है उसको इजीली लगा सकते हैं। तो चलिए बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है 400 ग्राम चिकन। चिकन चिकन को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। यहाँ पर हमें लेना है 250 ग्राम यानी 250 ग्राम बासमती राइस। इसको हमने अच्छे से वॉश कर लेना है। वॉश कर कर दो से तीन पानी से वॉश कर कर आप इसको भिगो कर रख दीजिए 15 से 20 मिनट के लिए। तो राइस को हमने भिगो कर रख दिया है। अब यहाँ पर देखिए हमने कुकर को ऑन कर लिया है और इसमें ऐड कर देना है एक लीटर भरकर ऑयल। अब इसको ऑन करेंगे तो पहले स्टार्ट का बटन दबाएंगे, फिर मेन्यू सेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं देखिए क्विक कुक पर रखूँगी क्योंकि अभी हमें चिकन को कुक कुक करना है। यहाँ पर मैंने क्विक कुक पर रखा है और स्टार्ट कर दिया है। तो देखिए इसकी टाइमिंग स्टार्ट हो गई है और ऑयल हमारे यहाँ पर गर्म हो चुका है। पाँच मिनट में इजीली ये गर्म हो जाएगा। उसके बाद इसमें गरम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर एक बड़ी इलायची, पाँच हरी इलायची, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक जावित्री का फूल और पाँच लौंग, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक स्टार फूल, आधा टीस्पून ज़ीरा और यहाँ पर हम जायफल लेंगे वन फोर्थ और एक तेज़पत्ता। तो ये मसाले ऐड कर देने हैं और इनको कर लेना है हमें हल्का सा क्रैकल। मसाले हमारे क्रैकल हो चुके हैं। तो यहाँ पर हम प्याज ऐड करेंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज स्लाइसेस में कट कर कर ये ऐड कर दिया है और इनको हमें गोल्डन फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करना है। तो देखिए प्याजों का कलर चेंज हो गया था हो गया था तो यहाँ पर हमने चिकन ऐड कर दिया है। और चिकन को ऐड करने के बाद इसमें ऐड करना है हमें हरी मिर्च। तो यहाँ पर हमने पांच हरी मिर्च ली थी जिसको हमने दो दो पीसेज में कट कर लिया है। तो हरी मिर्च ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है और अच्छे से इसको हमें भूनना है जिससे कि जो अदरक लहसुन का रॉ फ्लेवर है वो निकल जाए। तो यहाँ पर हमने दो से तीन मिनट चिकन को अच्छे से भून लिया है। ये देखिए चिकन यहाँ पर अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें ऐड करना है हमें नमक। तो यहाँ पर मैं एक टीस्पून नमक अभी ऐड करूँगी चिकन के लिए और राइस का नमक हम बाद में ऐड करेंगे। एक टीस्पून पीली मिर्च का पाउडर, अगर नहीं है तो आप आधा टीस्पून रेड चिली पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, इसको स्किप कर दीजिएगा। और यहाँ पर दो टेबल स्पून भरकर दही ऐड कर देना है। अब अच्छे से इसको हमने भून लेना है जब तक कि जो दही का पानी है वो अच्छे से ड्राई ना हो जाए। तो यहाँ पर देखिए चिकन अच्छे से भुन चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं चिकन अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हम राइस के लिए पानी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर डेढ़ कप राइस लिए थे, 250 ग्राम राइस थे। तो यहाँ पर मैं दो कप पानी ऐड कर दूँगी।
और जिस कप से हमने राइस मेजरिंग किए थे उसी कप से हमने दो कप पानी ऐड कर दिया है। पानी में देखिए उबाल आ चुका है, एक बॉयल आ चुका है। उसके बाद इसमें हमने राइस ऐड कर देना है। राइस का पानी हमने रिमूव कर दिया है, जो भिगोए थे राइस को सोख कर कर रखे हुए थे ना, वो पानी हमने रिमूव कर दिया, सिर्फ राइस ऐड करने हैं। बस अच्छे से मिक्स कर लेना है हल्के हाथों से। और अब इसमें नमक टेस्ट कर लेना है, अगर कम हो तो आप और ऐड कर दें। तो यहाँ पर मैं आधा टीस्पून नमक और ऐड कर दूँगी। बस मिक्स करना है इसको। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा और टेस्ट कर लेंगे। तो देखिए बस थोड़ा सा नमक और ऐड किया है, परफेक्ट है ये। बस अच्छे से हल्के हाथों से फिर से हमने मिक्स कर दिया है और इसको हमें कवर कर देना है। ये देखिए, और हमने यहाँ पर इसका इसको लॉन्ग ग्रेन पर रखना है। तो इसका ये देखिए इस तरह से पहले हम इसका जो प्रोग्राम है वो सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं लॉन्ग ग्रेन पर रखूँगी। पहले आप इसकी मेन्यू सेट कर लें। तो यहाँ पर मैंने लॉन्ग ग्रेन पर रखा है। फिर स्टार्ट का देखिए रीसेट का बटन दबाया, स्टार्ट कर दिया। अब इसने अपनी टाइमिंग सेट कर ली है, ऑटोमेटिक है ये, हमें इसमें टाइमिंग वगैरह नहीं लगानी पड़ती है, बिल्कुल भी टाइम सेट नहीं करना पड़ता है। और देखिए जब इस तरह से आ जाए तब इसमें हमने कलर ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने टू से three pinch orange food colour add किया था, एक टीस्पून केवड़ा वाटर के साथ। बस इसमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और थोड़े से एक मीडियम साइज़ का प्याज लेकर प्योर घी में इसको फ्राई कर लिया है, तो ये ऐड कर देना है। बस थोड़ा सा इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। और हमने प्रेशर कुकर का देखिए टाइम ऑफ हो चुका है। बस इसको हमने ऐसे ही कवर कर कर पाँच मिनट के लिए रखा है। तो यहाँ पर पाँच मिनट हमने फिर से खोल लिया है और ये हमारी बिरयानी बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और खुशबू वाली। झटपट से आप इस इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। तो ये देखिए तैयार है हमारी Agaro imperial electric pressure cooker में झटपट सी बिरयानी बहुत ही ईजीली और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर आप ऑफिस गोइंग हैं तो आप इसको बना सकते हैं। अगर आप इस प्रेशर कुकर को बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ आप चेक कर सकते हैं और बाय कर सकते हैं वहाँ से। तो देखिए इस पर हमने रायता ऐड किया है और बहुत अच्छी तरह से चिकन भी कुक हुआ है, ये देखिए। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SCBRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।